जैसरी शाम वेलकम बैक टू माय चैनल हनी बी व्लॉक्स बच्चों के स्कूल में एक्जाम सो गए हैं कम्प्लीट वैदिक सुदानशु दोनों के एक्जाम सो गए हैं रिजल्ट अभी बेटिंग है रिजल्ट आना बाकी है और इनकी स्कूल में चल रहा है इनके समर क्लासे जो इनको दान सिखाया जाता है मंतलब कुछ ना कुछ ऐसा ही कुछ फंड जा रहा है लुक्त खिल देते हैं योंगा करवा देते है थे तो इद्ध को मुने कि बना के भीजा है तो सुदान्शू बना है फोजी वैदिक बना है स्पाडर मैं दोनों के पास ड्रेस थी तो दोनों यहीं बन के चले गए और जो सूस में भाईया जब बच्चों को स्कूल छोड़ने जाते तो जो साथ में चला जाता है तो यहीं सब चल रहा है रिजल्ट आएगा तब इनका रिजल्ट लेने में ज़रूर से जाओंगी और यह है इनकी के स्कूल का अभी समर क्लास से चर्ड़ उसके बाद होगी समर वैकेशन्स तो अभी इनकी लिए वेट कर रहे हैं हम लोग जैसी शाम वेलकम बैक टू माई चैनल हानी वी व्लॉग्स तो हो गई हूं मैं तयार औ तो मैं बहुत excited उसका रिजल्ट लाने के लिए तो अभी हम लोग जा रहे हैं रिजल्ट लाने के लिए आने के बाद आपको उसका रिजल्ट डिखाती हो और यह वैदिक हुआ है तयार अपनी स्कूल जाने के लिए किसको लाना है रिजल्ट स्कूल ड्रेस पैन के जाना कमपलसरी कुछ है नहीं तो कुछ भी पैनो जाओ तो आज हम लोग पहुँचे हैं इनके स्कूल में और यह है रिजल्ट दिया जा रहा है यहाँ पे सब बच्चों का और जो बच्चे फर्स सेकेंड थर्ड आये अपनी क्लास में कुछ पॉजिशन लेकिया है उनको वहीं पे हैंट्विट आवर्ड दिया जा रहा है सुदान इसको दिया जा रहा है और यहाँ पे थोड़ा सा मायूस हुआ था तो स्कूल की प्रिंसिपल ने वैदी को भी पैंसिल एरेजर शॉपनर का एक छोटा सा किट दिया था इसको भी खुश करने के लिए तो बस यह है बस पोजिशन इन क्लास एलकेजी सेशन 2023-24 फूजा स्व फोटो लगा है इस पे और यह वैदी का पूरा रिजल्ट है और लास्ट में के क्लास का पूरे जो क्लास के बच्चे हैं जिते भी इसके क्लासमेट्स हैं उनके साथ इसका ग्रूप फोटो है और यह सुदानशु को फोटो और सुदानशु के हैंट्प्रिंट्स इनके रिजल्ट में लगाया जाता है तो मैंसोच आप किसाँ शेयर कर दूँ और उसके बाद हमारे घर पे लगाने वाले आ गए थे एसी हमारे रूमें पहले से लगी वे पापाजी की रूमें एसी लगवा रहे थे बच्चे छोड़ती ही नहीं सारा दिन कूलर में हाँ देते रहते तो डर लगता है थोड़ा सा तो वैदी को यह सब देखना बहुत पसंद है तो एसी लगाने वाले लगा रहे थो वैदी बैट के देख रहा था और उसकी बाद जो घर का हाल किया इनोंने एसी के जो में चल रहे हैं मारे करके बच्चों के तो बस यहीं व्लॉग में थोड़ा थोड़ा रिकॉर्ड कर लिया सोचे दिखा दू कभी अच्छा लगदा बच्चों की हरकते देखके और मम्मी जी यहां पर कुछ पता नहीं क्या बात बता लिए वहीं सुन रहे थे हैं मोग साथ में जैसरी श्याम तो आपने मेरा व्लॉग देखा जिसमें बच्चों का रिजड़ डिक्लेयर हुआ था वो में लेने गई थी उसके बाद हमारे घर पे इस ही लगा तो मैं उसका भी थोड़ा सा रिकॉर्ड कर लिया था और मेरे जो चाचा ससुर्जी है वो करवाने वाले तो उस टाइम मेरी भुहासास लोग सब कोई आय थी तो वह गाओं से सब रिलेट करती है तो उनके वहां इडली वगर नहीं बनती तो मैंने लोगों के लिए खास इडली बनाय थी सबका रियक्शन मैंने रिकॉर्ड भी करा था पर वो शायद पता नहीं कैसे चला गया मेर जब थालीप और उसी तो मैंने उसका फोटो और थोड़ा सा वीडियो बनाया वो मैंने आपके साथ शेयर किया लेक्शन थोड़ा सा मैंने पता नहीं कै हाँ वो वीडियो कहां चला गया तो है नहीं मेरे पास कैड यही था मेरा व्लॉग कैसा लगा है कमेंट करके जबूर नहीं आए पर कि जादर दिन रुकना हो नहीं पाता बार बार आना जाना नहीं होता तो वह नहीं आए तो इस बार तो उनके बिना ही अनिवर्सटी सेलिब्रेट करी थी लेकिन ऐसे के व्लॉग देखेगा और कैसे लगे कमेंट को किसे बताईएगा और यह बना रही हूं यहाँ पर इडली मेरा मन था जब वह जो लोग आएंगी तो उनको इडली बना के खिलाओंगी तो उनके लिए इडली बना रही है तो मैंने प्रिपरेशन करके छोड़ दिया है और भी दालवाल बन रही है मतलब डारेक्ट मैथर से ऐसा नहीं पहले दाल उबाल ली है फि सुरुबटा ये गाई